नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Mission Institute Prayagraj में। जैसा कि हम कल की क्लास में क्या पढ़ रहे थे, विशेषण, विशेष्य और प्रविशेषण के बारे में। तो आज हम क्या पढ़ेंगे, विशेषण के भेद के बारे में। क्या विशेषण के भेद के बारे में पढ़ेंगे? विशेषण के कितने भेद होते हैं? विशेषण के चार भेद होते हैं। जैसा कि हम कल की क्लास में गुणवाचक विशेषण आपको पढ़ा चुके हैं, अब हमको क्या पढ़ना है आगे, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और सर्वनामिक विशेषण। तो गुणवाचक विशेषण में मेरे प्यारे विद्यार्थी आप कल की क्लास में देखे होंगे कि वहाँ पे सिर्फ गुण का अर्थ ये नहीं होता है कि सिर्फ अच्छी बातें या उसकी अच्छाइयाँ बता रही बताई जा रही हो। किसी भी व्यक्ति या वस्तु के बारे में सिर्फ अच्छाइयों के बारे में नहीं, बल्कि उसके गुण, दोष, दशा, दिशा, भेष, भूषा, आकार, जो रंग, रूप, सारे मतलब उसके गुण के मतलब गुण का अर्थ यही होता है कि वहाँ सिर्फ अच्छी बातें ही नहीं, वहाँ पे कुछ मतलब जैसे आप किसी वस्तु या व्यक्ति की ही ले लीजिए, मिठाई की बात कर लीजिए, मीठा बहुत अच्छा है, मीठा खराब हो गया है, मीठा का टेस्ट अच्छा नहीं, तो मतलब किसी व्यक्ति के बारे में, व्यक्ति यह व्यक्ति मतलब किसी का पर्टिकुलर नाम नहीं ले, जैसे कह दे कि मोहन छोटा लड़का है, मोहन नाटा लड़का है, मोहन बहुत लंबा है, तो मोहन गोरा है, मोहन काला है, तो ये सब जो विशेषता बताई जा रही है यहाँ पे उसके गुण, दोष, वेशभूषा, दिशा सब उसमें आ जा रहे हैं। तो हमको क्या पढ़ना है अब परिमाणवाचक विशेषण के बारे में। परिमाणवाचक विशेषण के बारे में हमको ये जानना है कि परिमाणवाचक विशेषण क्या होता है और इसमें क्या चीज़ें आती हैं और इसमें हम क्या पहचानेंगे कि, कि ये कैसे परिमाणवाचक विशेषण है। आप देखते होंगे माप तौल की बात आपने सुना होगा। क्या माप तौल की बात आपने सुना होगा? माप तौल या फिर नाप की बात, जहाँ पे किसी वक्त किसी भी वस्तु या संज्ञा सर्वनाम का जब बात आता है तो वहाँ या परिमाणवाचक विशेषण में या तो उसको मापा जाएगा या तो तौल की तौला जाएगा। तो परिमाणवाचक विशेषण में माप तौल की बात की जाती है। क्या परिमाणवाचक विशेषण में जिस विशेषण शब्द से, क्या जिस विशेषण शब्द से मेरे प्यारे विद्यार्थी आपको बार बार हम बताना चाह रहे हैं कि विशेषण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, विशेषता होता है। क्या विशेषता होता है? किसी भी व्यक्ति या वस्तु की क्या करे वो विशेषता को बतलाता है। जिस विशेषण शब्द से संज्ञा अथवा सर्वनाम की माप तौल का बोध हो, क्या माप तौल का बोध हो। किसका? माप तौल का बोध हो या मात्रा संबंधी विशेषता क्या या मात्रा संबंधी विशेषता का ज्ञान हो, उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। एक बार हम फिर से देखते हैं, जिस विशेषण शब्द से, जिस विशेषण शब्द से संज्ञा अथवा सर्वनाम की माप तौल का बोध हो या मात्रा संबंधी विशेषता का ज्ञान हो, उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। परिमाणवाचक विशेषण के दो भेद होते हैं। परिमाणवाचक विशेषण के प्रकार भेद जो भी एक ही है, दो होते हैं। कौन कौन से? निश्चित और दूसरा अनिश्चित। निश्चित परिमाणवाचक विशेषण में देखेंगे कि दो लीटर, क्या यहाँ पे आया आपको दो लीटर, दस मीटर, दस ग्राम। अब ये आप बताइए, यहाँ पे दो लीटर, दस मीटर, दस ग्राम हम जानते हैं। दो लीटर की जब बात करेंगे, या तो हम कहें कि दो लीटर पानी या दो लीटर दूध या दो लीटर तेल। फिर दस मीटर की जब बात आ जाएगी तो दस मीटर की बात या तो हम कपड़े के लिए करें या तो हम दूरी के लिए करें ना। फिर दस ग्राम की बात आ गई तो दस ग्राम का मार्केट अभी हम क्या, हम यहाँ सोने की बात कर देते हैं। क्या दस ग्राम सोना, हमने आज हमें कितना सोना लेना है, दस ग्राम सोना लेना है, दस ग्राम सोने का कीमत कितना होगा। तो यहाँ पे जो दस ग्राम मिल रहा है आपको, दस ग्राम, यहाँ पे दस ग्राम सोना, तो यहाँ पे दस ग्राम सोना जो आपको मिल रहा है देखने को एक यहाँ पे, तो ये जो दस ग्राम है ये क्या है, सोने की विशेषता है। सोना तो आपने खरीदा है, लेकिन कितना खरीदा है, क्या दस ग्राम खरीदा है, क्या दस ग्राम खरीदा है। दो लीटर दूध, अब यहाँ कह दे दो लीटर दूध, तो जब दो लीटर दूध की बात आई तो दो, मैं आज दो लीटर दूध ले आई हूँ या ले आता हूँ, या मैं रोज दो लीटर दूध ले आता हूँ। तो दो लीटर दूध लाने की बात क्या है, दो लीटर दूध लाता हूँ, क्या लाते हो, दूध लाते हो, कितना लाते हो, दो लीटर लाते हैं। ये परिमाणवाचक विशेषण बता रहा है। फिर दस, कहते ना कि आ, मतलब किसी दुकान या किसी के आप मेडिकल या किसी पूछते भैया कहाँ है, तो कहते बस इधर से जाइए दस मीटर बस आगे जाएंगे आपको मिल जाएगा। या फिर हम जाते हैं कपड़ा लेने तो कभी-कभी कहते हैं कि एक मीटर कपड़ा दे दीजिए, दो मीटर कपड़ा दे सब, तो ये सब क्या है मीटर में, यहाँ पे माप और तौल की बात आ रही। फिर उसके बाद अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण में देखेंगे यहाँ पे क्या होगा, वस्तु होगा, लोग होंगे, संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताई जाएगी, लेकिन वहाँ पे क्या है, निश्चितता पता नहीं चलती है। कार्य तो होता रहता है लेकिन एक आंकड़ा नहीं लग पाता है कि कितने लोग हैं, कितना सामान है, चीजें वही हैं। फिर क्या है, अब यहाँ पे जैसे आपको मिला अनिश्चयवाचक पर अनिश्चय अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण में आपको कुछ, बहुत, कम, थोड़ा। अब यहाँ बताइए, क्या इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं? अब कह दे मैं प्रतिदिन चार लीटर दूध लाता हूँ, क्या मैं प्रतिदिन चार लीटर दूध लाता हूँ? यहाँ पे चार लीटर की जब बात आई है तो हमें तुरंत पता चल गया दूध आज कितना आया है, चार लीटर आया है। तो जैसे ही चार लीटर हमको पता चल गया, ये तो निश्चित हो गया। क्या ये तो निश्चित हो गया? लेकिन हम फिर वही कहें, मैं कुछ मीठा खाती हूँ, क्या मैं कुछ मीठा खाती हूँ? जैसे ही मीठा खाने की बात आती है और यहाँ पे आपको एक शब्द मिला कुछ, क्या आपको एक शब्द मिला कुछ। अब ये कुछ क्या है, अनिश्चित है, कितना मीठा खाती हूँ ये नहीं पता। कुछ लोग आए हैं, क्या कुछ लोग आए हैं, कितने लोग, लोग तो आए हैं लेकिन कितने लोग आए हैं ये नहीं पता चल रहा है। क्या क्या नहीं पता चल रहा कितने लोग आए हैं। फिर बात करते हैं हम, क्या बहुत बहुत गर्मी है, क्या बहुत गर्मी है। अब यहाँ गर्मी की बात तो हम कर दिए, लेकिन क्या यहाँ पे बहुत गर्मी है, यहाँ पे डिग्री कुछ, यहाँ पे चौदह डिग्री, पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री, बाईस डिग्री की बात यहाँ पे नहीं दिखाई जा रही। क्या है, अब यहाँ पे बहुत गर्मी है, थोड़ा चीनी दे दो, चीनी कम है, चाय में चीनी कम है, थोड़ा बहुत दे दो, कुछ तो दे दो। तो जहाँ पे कुछ बहुत कम और थोड़ा की बात आएगी, ये अनिश्चित परिमाणवाचक, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होगा। और जहाँ पे आपको दो, दस, दो, दो लीटर, दस लीटर, दस ग्राम, जो ये सारी चीज़ें, चार लीटर जो भी बात आएगी तो आप क्या कहोगे, ये निश्चित परिमाणवाचक विशेषण होगा। फिर आगे बढ़ते हैं हम संख्यावाचक विशेषण में, जो विशेषण किसी व्यक्ति या प्राणी, क्या जो विशेषण किसी व्यक्ति या प्राणी अथवा वस्तु संज्ञा सर्वनाम की संख्या से संबंधित संबंधित विशेषता का बोध कराए। क्या जो विशेषण किसी व्यक्ति, प्राणी अथवा वस्तु क्या या संज्ञा सर्वनाम की संख्या से संबंधित विशेषता का बोध कराए, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं। क्या संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं? कौन कौन से? निश्चित संख्यावाचक विशेषण और दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। पहला क्या है?
निश्चित संख्यावाचक विशेषण और दूसरा क्या है? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो पहले में हम पढ़ेंगे दस विद्यार्थी, क्या निश्चित में हम पढ़ेंगे दस विद्यार्थी, पांच कापियां, दो गांव। यहाँ हम विद्यार्थी की जब बात कर रहे हैं, क्या यहाँ पे जब विद्यार्थी की बात कर रहे हैं, कितने विद्यार्थी हमारे क्लास में दस विद्यार्थी हैं, क्या हमारे क्लास में दस विद्यार्थी हैं, पांच कापियां हैं, पांच कापियां हैं, गांव कितने हैं, कह दे गांव कितने हैं, दो गांव हैं। कितने, यहाँ पे गांव की बात आई तो दो गांव हैं, कापियां कितनी है, पांच है, विद्यार्थी कितने हैं, दस हैं। तो अर्थात हम कह सकते हैं निश्चित संख्यावाचक विशेषण में यहाँ पे संख्या का पता, चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वस्तु हो, चाहे गांव हो, कापी हो, एनीथिंग्स कुछ भी हो, वहाँ पे निश्चितता पता चलती रहती है। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण में क्या निश्चितता पता नहीं चलती है। वहाँ पे जो भी व्यक्ति या वस्तु या स्थान की बात करते हैं संज्ञा सर्वनाम की, वहाँ पे निश्चितता पता नहीं चलती है। जैसे कहें कुछ छात्राएं, क्या कुछ छात्राएं थोड़े से शहर में, क्या थोड़े से शहर में, अधिक लड़के, क्या अधिक लड़के, पाँच छह दर्शक खड़े हैं, क्या पाँच छह दर पाँच छह दर्शक खड़े हैं, हजारों लोग, क्या हजारों लोग। अब यहाँ हजारों लोग में पता नहीं कितने हजार, हजारों लोग की, हजारों की बात तो हो रही है, लेकिन कितने हजार हैं ये नहीं। अगर यहाँ पे दे देता एक हजार लोग खड़े हैं, दो हजार लोग खड़े हैं, फिर क्या पाँच छह दर्शक अधिक थोड़े से, यहाँ पे जो कुछ थोड़ा अधिक पाँच हजार हजारों लोग आ रहे हैं, ये क्या होगा, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण होगा। मेरे प्यारे विद्यार्थी, अभी आपने पढ़ा परिमाणवाचक विशेषण और ये संख्यावाचक विशेषण। तो परिमाणवाचक विशेषण में माप तौल की बात की जाती है और परिमाणवाचक विशेषण के भेद पूछा जाएगा आपसे, तो दो होते हैं, कौन कौन से, निश्चित परिमाणवाचक और दूसरा अनिश्चित परिमाणवाचक। और इसमें संख्यावाचक विशेषण में क्या दो होते, इसमें संख्या का बोध कराते हैं, लेकिन संख्या भी आपका यहाँ पे क्या कभी-कभी निश्चित रहता है और कभी-कभी अनिश्चित रहता है। तो संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं, पहला क्या निश्चित और दूसरा अनिश्चित होता है। अब बात करते हैं हम।
सर्वनामिक विशेषण के बारे में। क्या सर्वनामिक विशेषण के बारे में? जो, जो सर्वनाम अपने सर्वनामिक रूप में, क्या जो सर्वनाम अपने सर्वनामिक रूप में ही संज्ञा के विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। क्या जो सर्वनाम अपने सार्वनामिक अपने सर्वनामिक अपने सर्वनामिक रूप में ही संज्ञा के विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। सार्वनामिक विशेषण चार प्रकार के होते हैं। क्या सर्वनामिक विशेषण चार प्रकार के होते हैं? अभी जस्ट आपने देखा परिमाणवाचक विशेषण के दो प्रकार होते हैं, संख्यावाचक के दो प्रकार होते हैं और सर्वनामिक विशेषण कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार के होते हैं। और जब आपसे बात पूछा जाएगा कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, विशेषण के भेद कितने होते हैं, तो विशेषण के चार भेद होते हैं। परिमाण विशेषण के चार भेद होते हैं, कौन कौन से? गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक और सार्वनामिक विशेषण। फिर बात आपसे करते हैं परिमाणवाचक विशेषण के भेद के बारे में। दो होते हैं, संख्यावाचक के दो होते हैं, सार्वनामिक विशेषण के चार होते हैं। अब यहाँ हम पहला देखेंगे निश्चयवाचक या संकेतवाचक सार्वनामिक विशेषण। यहाँ क्या है, संज्ञा या सर्वनाम की ओर निश्चयात्मक संकेत करते हैं। क्या संज्ञा और सर्वनाम की ओर क्या निश्चित संकेत करते हैं? क्या निश्चित संकेत करते हैं? जैसे यह कलम उठा दो, क्या यह कलम उठा दो। आप बैठे हो, मतलब आप क्लास में सपोज पढ़ा रहे पढ़ा रहे हो, किसी बच्चे की पेन गिर जाती है ना, तो आप क्या करते हो, तुरंत वो पेन आप स्वेच्छा से उठा के रख दो। सपोज आप कहीं ऐसे चल रहे या आप खड़े हो, किसी भी व्यक्ति पेन है या कॉपी है कुछ गिर जाती तो कहते हैं यह पेन उठा दो, यह पेन उठा दो, यह पेन उठा दो, मतलब निश्चित है क्या कि वह पेन है और कौन सा पेन उठा, यह पेन उठा दो। सार्वनामिक विशेषण में यह जो है क्या आपको दे रहा है, संकेत दे रहा है। क्या पेन तो उठाना ही है, लेकिन उसके साथ क्या यह पेन उठा दो, ये आपको संकेत दे रहा है। उस पुस्तक को यहाँ ले आइए, क्या उस पुस्तक को यहाँ ले आइए। पुस्तक मतलब कहीं इधर उधर पड़ी है और फिर हम बात कर करें कि उस पुस्तक को यहाँ ले आइए, पुस्तक को तो लाना है लेकिन एक संकेत मिला क्या, उस पुस्तक को, किसको, उस पुस्तक को। फिर आगे बात करते हैं हम।
अनिश्चित वाचक सर्वनामिक विशेषण के बारे में। यहाँ क्या होगा कि निश्चितता पता नहीं चलती, सर्वनामिक तो होगा लेकिन निश्चित नहीं है। ये संज्ञा सर्वनाम की ओर अनिश्चयात्मक संकेत करते हैं। क्या ये संज्ञा सर्वनाम की ओर अनिश्चयात्मक संकेत करते हैं? जैसे किसी को कुछ दे दीजिए, क्या जैसे किसी को कुछ दे दीजिए, किसी को कुछ खिला दीजिए, क्या किसी को किसी को कुछ खिला दीजिए, किसी को कुछ खिला दीजिए, किसी आ, किसी को कुछ खिला दीजिए, किसी को कुछ दे दीजिए। यहाँ पे क्या है, कुछ खिला, एक तो यहाँ पे देख रहे हैं कुछ की बात आ गई, कुछ खिला दीजिए, कुछ दे दीजिए, लेकिन किसको, किसी को भी, किसको, किसी को भी। यहाँ पे क्या है, जो ये संज्ञा सर्वनाम की ओर अनिश्चयात्मक संकेत करते हैं, किसको देना है, किसको खिलाना है, ये पता नहीं चल पा रहा है। ऐसे ही बस हवा में बस किसी को कुछ दे दीजिए, किसी को कुछ खिला दीजिए। और जैसे कह सकते हैं ना कि हमें ऐसी जगह पैसे, मतलब जब हमारे पास पैसा ज़्यादा आ जाए तो कहते हैं ना कि हम मतलब इंजॉय, तो कभी-कभी हमें क्या कर कहते हैं ना, किसी को दान कर देना चाहिए, किसी को दान कर देना चाहिए। तो जैसे ही बात आती है किसी को दान कर देना चाहिए, अब दान तो आप अपने बराबरी वाले को तो नहीं करोगे, या आपसे तो सोचते हो ना चलते कहीं ऐसी जगह पे चलते हैं जहाँ पे कुछ भूखे लोग होंगे, जहाँ कुछ प्यासे लोग होंगे, उनको हम पानी पिला देंगे या उनको खाना खिला देंगे। ठंडी का मौसम आया है तो कुछ जैसे ना किसी को ब्लैंकेट वैंकेट किसी गरीब व्यक्ति को दे देना चाहिए। गरीब तो अब गरीब अमीर की बात करें तो पता नहीं कौन गरीब है कौन अमीर है, लेकिन जहाँ से हमें लगे कि नहीं उसको ज़रूरत है, क्या उसको ज़रूरत है, किसको है पता नहीं, लेकिन जाएंगे देखेंगे, जैसे लगेगा कि इस व्यक्ति को ज़रूरत है तो उसको हम दे देंगे। लेकिन अब ऐसे ही हम कहें कि किसी भी व्यक्ति को ज़रूरत हो तो ब्लैंकेट दे देना चाहिए, ठंडी का टाइम चल रहा है, किसको, किसी को भी। फिर बात करते हैं प्रश्नवाचक सार्वनामिक विशेषण के बारे में। ये विशेषण संज्ञा या सर्वनाम से, क्या ये विशेषण संज्ञा या सर्वनाम से संबंधित प्रश्नों का बोध कराते हैं। क्या यहाँ पे प्रश्न पूछने का कार्य किया जाता है? ये विशेषण संज्ञा सर्वनाम से संबंधित प्रश्नों का बोध कराते हैं। कौन लड़की खड़ी है, क्या कौन लड़की खड़ी है, कौन लड़की खड़ी, यहाँ पे प्रश्न पूछने का कार्य किया जा रहा है। क्या यहाँ पे प्रश्न पूछने का कार्य किया जा रहा है? क्या, कैसे ये विशेषण जो है क्या संज्ञा या सर्वनाम से संबंधित प्रश्नों का बोध कराते हैं।
वे लोग कौन थे? क्या वे लोग कौन थे? कौन? वे लोग कौन थे? यहाँ पे प्रश्न पूछने का कार्य और यहाँ पे आपका जो सर्वनामिक विशेषण है, क्या वे लोग कौन थे? अब फिर बात करते हैं हम संबंधवाचक सार्वनामिक विशेषण के बारे में। ये विशेषण का क्या कहना है कि ये विशेषण एक संज्ञा एक संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ जुड़ते हैं। क्या ये विशेषण एक संज्ञा या सर्वनाम शब्द के साथ जुड़ते हैं? जैसे क्या, जैसे जो बोया है वही काटेगा या जो बोओगे वही काटोगे, जो बोओगे वही काटोगो वही काटोगे या फिर जो बोया है वही काटेगा। जैसी करनी वैसी भरनी। फिर क्या है, जिस कार्य को करना हो उसके बारे में अच्छी तरह विचार कर लो। जो कार्य करना है उसके बारे में अच्छी तरह से विचार कर लो। तो ये रहा विशेषण, विशेष और प्रविशेषण को पढ़ते हुए हम समाप्ति की तरफ गए। एक बार फिर से आपको बताना चाहते हैं क्या अभी तक हमने आपको क्या पढ़ाया, विशेषण, विशेषण, विशेष्य, उसके बाद प्रविशेषण, क्या प्रविशेषण। विशेषण में आपने पढ़ा क्या, जिस किसी भी व्यक्ति या वस्तु, क्या किसी भी, चाहे किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति या वस्तु, किसी भी व्यक्ति या वस्तु की विशेषता बताने वाला जो शब्द मिलता है, क्या किसी भी व्यक्ति या वस्तु की जो विशेषता बताने वाला हमको शब्द मिलता है उसे विशेषण कहते हैं। और जिसकी विशेषता बताई जा रही हो, कहने का मतलब जिसके बारे में हम बात कर रहे हो वो क्या होगा, विशेष होगा। और प्रविशेषण की बात करें तो विशेषता विशेषण की भी विशेषता बताने वाले शब्द को प्रविशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ पे क्या अच्छा, अच्छा मिला एक शब्द, ये क्या है, मोहन अच्छा लड़का है। क्या मोहन अच्छा लड़का है। तो ये मो किसके बारे में बात कर रहे थे, मोहन के बारे में बात कर रहे हैं। तो मोहन क्या होगा, विशेष हो जाएगा। क्या मोहन क्या होगा, विशेष हो जाएगा। मोहन कैसा लड़का है, मोहन अच्छा लड़का है। तो मोहन क्या विशेष, अब अच्छा जो है ये विशेषण हो जाएगा।
मोहन कैसा लड़का है? अच्छा लड़का है। किसके बारे में बात कर रहे थे? मोहन के। तो मोहन विशेष होगा और कैसा लड़का है? अच्छा, ये विशेषण है। लेकिन जैसे ही यहाँ अच्छा के जस्ट पहले बहुत अच्छा लग जाए, क्या बहुत अच्छा लग जाए, क्या जब से ही बहुत अच्छा, यहाँ पे जैसी ही बात आ जाए कि मोहन बहुत अच्छा लड़का है, तो क्या है ये अच्छा का भी विशेषता बतला रहा है क्या? बहुत। ये जो बहुत शब्द आया है या कह, ये क्या कहलाएगा? ये प्रविशेषण कहलाएगा। जो विशेषण की भी विशेषता को बतलाए उसे प्रविशेषण कहते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, विशेषण, विशेष, प्रविशेषण समाप्त हो गया। अब अग-, अ, कल की क्लास में एक नया टॉपिक नए अंदाज के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।